हम सबने ये उम्मीद लगाई थी कि बाबर भाई चार टी ट्वेंटी मैच होने वाला है इंग्लैंड के साथ, तो चारों टी ट्वेंटी मैच में उन्हें खेलने का मौका मिलेगा। हम लोगों ने यही उम्मीद लगाई थी कि चार टी ट्वेंटी मैच बंदा खेलेगा तो बहुत सारे रिकॉर्ड बना सकता है, तोड़ भी सकता है। लेकिन एक मैच ऑलरेडी बारिश की वजह से भींग गया, मतलब खत्म ही हो गया, धुल गया, रद्द हो गया। दूसरे टी ट्वेंटी मैच में बाबर भाई उतने ज़्यादा रन्स नहीं कर पाए, जिसकी वजह से जो है टीम वैसे भी मैच हार गई और ओपनर्स का बहुत ही ज़्यादा घटिया प्रदर्शन भी रहा। खैर उस मैच के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस भी कर चुके हैं। अब तीसरा टी ट्वेंटी मैच आया है। अब तीसरा टी ट्वेंटी मैच में क्या है कि अगर बाबर भाई 51 रन बना देते हैं या फिर चौथा भी टी ट्वेंटी मैच होता है, दो मैच है बाबर के पास, अगर इन दोनों मैच में बाबर 51 रन बना देते हैं तो वो टी ट्वेंटी विश्व कप में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज के तौर पे वो एंट्री लेंगे, मतलब हाईएस्ट रन स्कोरर के तौर पे वो टूर्नामेंट खेलने के लिए उतरेंगे। क्योंकि बाबर भाई ने अभी तक जो है उनतालीस सौ सतासी रन बनाए हैं, यानी कि three thousand nine hundred eighty seven run जो है उन्होंने बनाए हुए हैं। और Virat Kohli जो है वो टीम इंडिया के स्टार बल्लेबाज, जो लेजेंड हमारे, उन्होंने चार हजार सैंतीस रन बनाए हैं। तो जो डिफरेंस है ना, बराबरी करने के लिए बाबर को 50 रन बनाने पड़ेंगे, लेकिन Virat Kohli से पार जाने के लिए, उससे पार जाने के लिए बाबर को बनाने पड़ेंगे 51 रन्स बनाने पड़ेंगे। तो ऐसे में बाबर के पास रिकॉर्ड तोड़ने का तो सुनहरा मौका है, लेकिन फिर वही बात आ जाएगी कि क्या बारिश होगी, क्या बारिश की वजह से कहीं ये मैच रद्द ना हो जाए, क्योंकि दो मैच खेलेंगे तो उम्मीद यही लगा सकते हैं कि आराम से बाबर भाई जो है ये रिकॉर्ड तोड़ दे। वैसे Virat Kohli ने जो चार हज़ार सैंतीस रन बनाए हैं उन्होंने 109 इनिंग्स में बनाए हैं, जबकि बाबर भाई ने अभी तक 111 इनिंग्स उन्होंने खेल ली है और इस दौरान जो है वो 51 रन से अभी पीछे है उनके रिकॉर्ड को तोड़ने से। लेकिन आफ्टर ऑल आपको हाईएस्ट रन गेटर बनना है तो उसके लिए 51 रन आपको बनाने ही पड़ेंगे और 50 रन जो है Virat Kohli की बराबरी करने के लिए बनाना पड़ेगा। तो खैर ये पर्सनल माइलस्टोन हो गया। आ, हर खिलाड़ी चाहता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा रन बनाए, नाम रोशन करे अपने देश का, अपनी टीम का। लेकिन एक चीज़ और है, बाबर है इस समय कप्तान, बाबर इस समय कप्तान है और कप्तान की ये जिम्मेदारी है कि वो अपनी टीम को सीरीज जितवाए। चूंकि पहला टी ट्वेंटी पहला टी ट्वेंटी मैच रद्द हुआ, दूसरे टी ट्वेंटी मैच में टीम हार गई, जो कि नहीं हारना चाहिए था, एक सौ चौरासी रन बना देना चाहिए था। और ऐसा कि नहीं है कि पिच काफ़ी ज़्यादा टर्न ले रही है, ये हो रहा है वो हो रहा है, सब आराम से रन बना सकते थे, लेकिन जल्दबाजी कर गए, रैश शॉट खेले, शॉट सिलेक्शन बहुत ही ज़्यादा ख़राब था, जिसकी वजह से टीम जो है ताश के पत्तों की तरह बिखर गई। और बाबर आउट होते तो उसके पीछे दो चार प्लेयर और लग जाते, बोलते भाई बाबर भाई आउट हो गए तो फिर हम लोग क्या ही उखाड़ पाएंगे, वो लोग भी निकल लेते। और ऐसा ही आम तौर पे पैटर्न तो देखा ही गया है। बहरहाल बाबर के पास दो मैच और बचा हुआ है, दो मैच और बचा हुआ है, 51 रन बनाए और वो जो रन आए वो टीम की जीत के काम आए तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। सोने पे सुहागा, क्या बोला है मैंने, सोने पे सुहागा हो जाएगा। मतलब बहुत ही अच्छा, अ, क्रिकेट फैंस को भी फील होगा कि यार बाबर भाई ने जो रन बनाए, जो रन तोड़े, अ, रनों का रिकॉर्ड जो उन्होंने तोड़ा हुआ है वो टीम के जीत के काम आया है। लेकिन बाकी के प्लेयर्स से भी आप उम्मीद करेंगे कि वो रन करे, विकेट्स ले, अच्छी गेंदबाजी करे, अच्छी फील्डिंग करे, ये भी बहुत ज़्यादा अहम होने वाला है। लेकिन फिर मैं बात करता हूँ कि बाबर भाई को टूर्नामेंट में टी ट्वेंटी विश्व कप में हाईएस्ट रन गेटर के तौर पे एंट्री लेना चाहिए। Virat Kohli के रिकॉर्ड को तोड़ के हाईएस्ट रन गेटर के तौर पे वो एंट्री ले और इसके बाद टी ट्वेंटी विश्व कप में अपनी टीम को अच्छे तरीके से न सिर्फ लीड करे बल्कि इनके बल्ले से भी काफ़ी ज़्यादा रन आए, क्योंकि बाबर भाई पे लगातार ये सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं कि वो बड़े टूर्नामेंट में फ्लॉप हो रहे हैं। ये है लास्ट टी ट्वेंटी विश्व कप बाबर का एज ए बैट्समैन के तौर पे बहुत ही ज़्यादा बुरा रहा था, बहुत ही ज़्यादा बुरा रहा था। लेकिन होप सो, होप सो कि इस बार अच्छा सब कुछ हो जाए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।